अगर आप Taro में और कल्ट में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अधर वाइस भी आपका बहुत इंट्रेस्ट जाब सीखना चाहते हैं, we have a Taro Certification Course जिसमें A to Z about Taro आपको सीखने को मिलेगा, अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं, ये भी इस कोर्स में covered है, और इसी से ही related अगर कोई भी doubt, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिये गए नंबर पे हमें WhatsApp कर सकते हैं, अपने doubts को clear कर सकते हैं, और अगर आपका tarot, occult में बहुत interest है, अभी आप सीखने के mood में नहीं है, तो आप मेरा free webinar जोइन कर सकते हैं, जिसमें tarot, occult और इन ही सब चीजों से related काफी सारी information आपको जानने को मिलेगी, इन दोनों की ही links आपको नीचे description box में मिल जाएंगे, यानि की tarot certification और webinar के लिए, Hello everyone, मैं हूं किरिंशापरी और यह है आप लोगों के लिए coming week का सापता ही क्राशी फल, ये 6th में से 12 में तक की आपकी tarot rating है, tarot predictions है, और इस वीडियो में सब ही signs के सापता ही क्राशी फल है, नीचे description box में आपकी राशी के सामने time stamp है, आप उस पे click करेंगे तो directly आपकी reading आ जाएगी, और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस reading को हम किस sign के हिसाब से देखें, फिर चाहें वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशी हो, आपका moon sign हो या फिर आपका sun sign हो, तो चलिए जी शुरू करते हैं coming week के सापता ही क्राशी फल, ladies आप लोगों के लिए देखें कि coming week क्या लिकरा रहा है, क्या energies हैं, तो professional front के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है universe, और देखें universe को अगर आप देखें, यानि कि भ्रहमान को आप देखें, ना तो उसकी शुरुवात दिखती है और ना ही उसका अंद दिखता है, यकिनों बहुत ही limitless energy दिखती है, और कहीं यहाँ पर universe का कार्ड आपके professional front के लिए इसी energy की बात करता है, और इस हिसाब से देखें, ये कार्ड expansion की बात करता है, और इस week हो सकता है professional front में, आप चीजों को जो भी काम आप कर रहे हैं, उसको expand करना चाहा रहे हैं, कुछ चीजों को end करके नई चीजें शुरू करना चाहा रहे हैं, और साथी साथ देखें, किसी भी काम को अगर आप बहुत time से कर रहे थे, और आपकी बहुत कोशिश थी कि ये complete हो जाए, तो इस week वो complete भी होता हुआ दिख रहा है, और कोई भी काम जब complete होता है, तो नया तो साथी साथ शुरू होता है, तो इस तरीके से देखें, एक ending, beginning भी किसी लेवल पे रहती हुए दिख रही है, universe आपको favor करता हुआ दिख रहा है, किसमत आपका साथ देती हुए दिख रही है, और कहीं देखें, आउट अफ दा कंट्री से related भी हो सकता है, कि कोई आक्टिविटी किसी न किसी लेवल पे रह रही हो, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, ये आउट अफ दा कंट्री से related आक्टिविटी सब एईज के लिए डिफर करेगी, कुछ के लिए हो सकता है, simply आप travel कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है, अपने work को आप global लेकर जाना चाहा रहे हैं तो दिखिए इसी तरीके से कोई भी activity रह सकती है जो भी दो चीजे मेरे माइन में आई, मैंने कहा all in all ये वी काफी अच्छा रहतावा दिख रहा है फिर से कहूंगी आप चीजों को next level पर लेकर जाना चाहा रहे हैं या फिर expansion के बारे में सोच रहे हैं या इसी से related action initiatives ले रहे हैं in the process कुछ चीजों को end करके नई चीजों को शुरू करना चाहा रहे हैं और personal front के लिए आप लोगों के लिए hope का card है तो देखिए hope बहुत ही एक amazing energy होती है अगर किसी चीजों को लेकर हम नाउमीद हो जाये ना तो वो काम बाद में नहीं होगा लेकिन हमारे माइन में या हमारे लिए उसी time पर खतम हो जाता है उसके chances भी हो तो भी हम बड़े मायूस हो जाते हैं तो यहाँ पर hope का card बहुत ही एक beautiful energies की बात करता है पीछे किसी भी चीजों को लेकर अगर आप नाउमीद हो रहे थे आपने hope खोई थी तो इस week एक hope जाकती हुए दिख रही है और साथी साथ दिखिए यह card clarity की भी बात करता है पीछे अगर आप personal front के किसी भी अरिया में या overall ही directionless feel कर रहे थे आपको समझ में नहीं आ रहा था आप क्या करें क्या ना करें एक उथल पुथल सी energies थी disturbing वाली energies थी तो इस week कहीं आपका मन किसी level पे शांत होता हुआ दिख रहा है और कहीं एक peace of mind रहता हुआ दिख रहा है और पिर से कहूंगी direction दिखती हुई दिख रही है clarity मिलती हुई दिख रही है काफी एक positive frame of mind में आप रहते हुए दिख रहे हैं all in all personal friends related भी ये भी काफी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है and in general या फिर guidance है आप लोगों के लिए refusing to see का card है तो I don't know इस card को आप कितना देख पा रहे हैं इस card में जो figure है उनकी आखों के आगे helmet आयो है यानि कि वो देख नहीं पा रहे हैं या फिर जान मुझके देखना नहीं चाहा रहे हैं तो दिखे इस card का मतलब actually में यही होता है कि आप बहुत सरी चीज़ों को देख के न देखा कर रहे हैं सुन के न सुना कर रहे हैं और दिखे जब भी हम ऐसी energies में होते हैं हम सिरफ और सिरफ अपना नुकसान कर रहे होते हैं क्योंकि अगर हमें सामने दिख रहा है कि भाई यह काम गलत है हमें नहीं करना चाहिए और फिर भी हम आखे बंद करके चलते जाएंगे तो फिर problem में तो हम ही आएंगे न एक कहावत है जहांपर अगर कबूतर बिल्ली को देखकर आखे बंद कर लेता है तो इसका मतलब यह नहीं है कि बिल्ली उसके पास आना बंद कर देगी बिल्ली तो आती रहेगी और कबूतर को खा जाएगी तो इस situation में ideal you know scenario यही होता है कि कबूतर उड़ जाए बिल्ली को देखके आखना बंद करे वो उड़ जाए तो इसी तरीके से देखिए किसी भी life की situation में आप चीज़ों को upfront होके नहीं deal कर रहे हैं किसी भी reason की वज़े से या फिर देखके अंदेखा कर रहे हैं सुन के अंसुना कर रहे हैं तो इतना समझ लीजे Aries आप सिरफ और सिरफ अपना नुकसान कर रहे हैं इस टाइम आप इस चीज़ को नहीं समझ पा रहे हैं लेकिन जब बाद में समझ में आएगा तो फिर लेट हो चुका होगा और आप परेशान होंगे तो कोई भी मसला, कोई भी issue या कोई भी fear या कोई भी x by z चीज है अगर आपको लग रहा है ठीक नहीं है आप उसके लिए stand ले आप उसको upfront होके deal करें और astrology से आप लोगों के लिए Aries sign का card है और देखें Aries sign भी कहीं action लेने की बात करता है initiative लेने की बात करता है तो यहाँ पर astrology वाला card भी आपको यही guidance दे रहा है कि आप चीजों को अन्देखा ना करें जहां stand लेने की ज़रत है वहाँ stand ले जहां action initiatives लेने की ज़रत है वहाँ action initiatives लें अब इस card के हिसाब से आप लोगों के लिए lucky color देखें तो all shades of red, maroon, rust and significant day आप लोगों के लिए होगा Tuesday तो यह था Aries आप लोगों के लिए coming week का साथ ता ही क्राशी फल और नीचे मुझे comment section में जरूर बताएं कि यह कितना आप ते साथ resonate किया, कितना आप connect कर पाए तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए रेखें कि कहीं इस भारी से समान को उठाने के लिए बहुत strength, बहुत stamina की जरत है और कुछ ऐसा ही इस week specifically आपके professional front के लिए रहता हुआ दिख रहा है जहां पर किसी चीज को लेकर एक burden, एक pressure आप महसूस कर रहे हैं और इसी वज़े से या कोई भी और reason हो सकता है एक ठकावट आप महसूस कर रहे हैं होता है ना कभी-कभी हमें ऐसे लगता है कि बस हम ठक गए अब हमारे पास और strength नहीं है, stamina नहीं है, continue करने का, आगे बढ़ने का और फिर भी जब हम give up नहीं कर रहे होते हैं तो उस time पर हमें physical, mental, emotional strength से ज़ादा spiritual strength की ज़रत होती है और फिर से कहूंगी कुछ ऐसा ही आप लोग भी इस week महसूस करते हुए दिख रहे हैं जहांपर मैं यह नहीं कहूंगी कि physical strength की ज़रत नहीं है यह physical strength की भी ज़रत है, mental, emotional strength की भी ज़रत है लेकिन साथ ही साथ spiritual strength के बगैर आप इस चीज में आगे नहीं बढ़ पाएंगे या फिर आपको ऐसे लग रहा है नहीं possible होगा और इसी चीज के उपर focus भी रहता हुआ दिख रहा है और जब भी यह card आता है मैं यही कहती हूं कि यह 9 number का card है आप अपनी मनजिल मकसद के बहुत करीब है आप ठक जरूर गए हैं लेकिन आपने give up नहीं करना है आप परिशान थोड़ा सा जरूर हो रहे हैं थोड़े से मायूस जरूर हो रहे हैं क्योंकि बहुत टाइम से आप effort कर रहे हैं आपको वो एक outcome नहीं मिल रहा वो एक result नहीं मिल रहा जो आप चाहा रहे हैं लेकिन फिर भी आपने give up नहीं करना है आपने continue करते रहना है आपने strength रखनी है आपने stamina रखना है और अगर आपने एक final कोशिश करी definitely जो भी आप चाहते हैं उसको achieve कर पाएंगे क्योंकि फिर से देखे मैं आपको बता दूँ ये 9 number का card है 9 arrow और numerology में कहीं आखरी number है और ये number यही कहता है again कि आप अपनी मंजिल मकसद के करीब हैं effort करेंगे तो जरूर उसको पालेंगे and personal front के लिए आप लोगों के लिए love begins का card है तो देखे love begins का card बहुत beautiful energies की बात करता है सबसे बहली चीज़ ये card कहता है कि किसी level पर किसी भी तरीके से एक beginning इस week specifically personal front में या तो हो रही है या फिर आप करना चाह रहे हैं और ये beginning सब के लिए personal life से related different areas में रह सकती है क्योंकि आपे love begins है तो किसी भी relationship में जादा ये beginning रहती हुई दिख रही है या फिर जिस चीज़ को जिस काम को आप बहुत enjoy करते हैं आप बहुत passionate हैं उससे related जादा रहती हुई दिख रही है अब देखे ये general reading है थोड़ा थोड़ा सब के लिए differ करेगा अगर आप love affair से related देख रहे हैं और पीछे आपके partner के साथ कुछ issues मसले रहे तो इस week reconcile होने के बहुत सारे chances हैं एक नई beginning आप दोनों के बीच में होने की बहुत सारे chances हैं और अगर किसी भी loved one के साथ for that matter of fact मैंने love affair बताया अगर आपके mother के साथ, father के साथ, बच्चों के साथ या किसी भी friend के साथ, colleague के साथ, again किसी के साथ भी अगर कुछ issue मसला रह रह रहा था वो resolve होता हुआ दिख रहा है एक नई शुरुवात आपके relationship में आती हुई दिख रही है and कुछ के लिए हो सकता है कि कोई चीज आप खरीद रहे हैं जिसको आप बहुत time से खरीदना चाहा रहे थे बहुत you know उसके लिए आपकी एक desire थी, इच्छा थी और दिखे कोई भी चीज हो सकती है यहां पे कोई एक नई beginning इस week रहती हुई दिख रही है जो एक happiness, joy, satisfaction लाती हुई दिख रही है कुछ के लिए हो सकता है कि किसी भी तरीके का celebration है marriage, engagement, get together, reunion किसी भी तरीके का देखिए जो भी मेरे माइंड में आया मैंने कहा again यह general reading है तो सब चीजों को mention करना possible नहीं है but yes, you know, eating, drinking, merrymaking, relationships, gatherings यह कहीं इस week जादा रहता हुआ दिख रहा है या फिर इस पे आपका focus जादा रहता हुआ दिख रहा है and in general या फिर guidance से आप लगों के लिए spread your wings का card है तो दिखे इस week आप बिलकुल भी अपने आपको restrict ना करें अपने आपको उस चीज के लिए ना रोकें जो आप चाहते हैं या फिर जो आपकी एक desire है spread your wings का card बहुत ही clearly कहता है कि अपने punk, you know, बाहर निकालें और अपनी उडान भरें जिस भी चीज को आप चाहते हैं जो भी आपकी desire है उसी direction में action initiatives लें and astrology से आप लोगों के लिए Uranus का card है इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस week आप लोगों के लिए लगी रहेंगे and significant day आप लोगों के लिए होगा Saturday तो यह था टौरस आप लोगों के लिए coming week का सापता है क्राशी फल और नीचे मुझे comment section में जरूर बताएं कि यह कितना आप ते साथ resonate किया कितना आप connect कर पाए तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कि coming week क्या लिकरा रहा है क्या energy है तो professional front के लिए आप लोगों के लिए card है heart taken laws और यह card कहता है कि इस week specifically professional front में कोई चीज आपको थोड़ा सा मायूस कर रही है थोड़ा सा परिशान कर रही है अब दिखें इस चीज को सुनके आपने परिशान नहीं होना है क्योंकि यह आपकी पुरी जिंदगी की reading नहीं है यह सिरफ और सिरफ इस week की reading है और इस reading से आपने guidance लेनी है कि कैसे आप coming week को बहतर कर सकते हैं तो देखें सबसे पहली guidance आपके लिए ही होगी कि आपने बहुत high expectation किसी भी इंसान से किसी भी situation से नहीं रखनी है क्योंकि देखें weekly reading में बहुत बड़ी बड़ी चीजें नहीं होती है छोटी छोटी चीजें आपको परिशान कर सकती है कभी कभी होता है न हम बड़े sensitive हो जाते हैं किसी की कोई भी बात दिल पे लगा लेते हैं या फिर छोटा सा भी हमारे हिसाब से चीज नहीं हुई हम उसको बहुत जादा अपने mind में बड़ा बनाते हैं तो लीकिए जो दो चीजें मेरे mind में आई कि जिस सरीके से आप hurt हो सकते हैं, परिशान हो सकते हैं मैंने आपको कहा सब के लिए different situations, different circumstances रहेंगे लेकिन एक बात मैं आपको बता दू, most of the times हमारा दुख, हमारी परिशानी का कोई concrete reason नहीं होता है कोई, you know, एक major reason नहीं होता है एक का दुखा लोगों की बात अलग है या फिर मैं कहूंगी कि 10%, 20% बात अलग है कि जन्वन एक reason होता है जिसकी वज़े से हम परिशान होते है और मेरा एक मानना है कि हर challenge, हर परिशानी में एक blessing छुपी ही होती है और जब हम उस challenge में इतना उलट जाते हैं हम बहुत जादा मायूस हो जाते हैं निगडे frame of mind में चले जाते हैं हम उस blessing को नहीं देख पाते हैं तो इस week अगर आपके हिसाब से चीज़े ना हो तो आप again मैं कहोंगी परिशान ना हो आप अपने आपको कहें कि मेरे हिसाब से नहीं हो रही है इसका मतलब universe के हिसाब से हो रही है जिन God को आप मानते हैं, उनके हिसाब से हो रही है और जाहिर सी बात है अगर उनके हिसाब से हो रही है तो आपकी expectation से बहुत जादा अच्छी तरीके से चीजे रहेंगी तो फिर से देखिए इस week आपने emotionally strong रहना है और कहीं किसी भी issue, किसी भी मसले को अपने mind में बढ़ा नहीं बनाना है आपने बहुत sensitive किसी भी चीज के लिए नहीं होना है, बहुत high expectation किसी भी चीज के लिए नहीं रखनी है और अगर कोई challenge आता भी है तो आप इस चीज को अपने mind में रखें कि इस challenge में कुछ blessing छुपी हुई है और इस blessing को अगर आप खोजने की कोशिश करेंगे, आप ढूणने की कोशिश करेंगे, यकीन मानिए ये week आपका बहुत अच्छा जाएगा and personal front के लिए आप लोगों के लिए triumph success का card है और अगर आप इस card को देख पा रहे हैं, इसमें एक sword है और sword कहीं you know challenges तो लेकर आती है लेकिन साथी साथ सच के लिए बहुत एक बड़ा role play करती है और sword कहीं you know clarity की भी बात करती है तो इस week personal front में भी कुछ इसी तरीके की चीज़े रहती हुई दिख रही है जहाँ आपे छोटे मोटे issues मसले रह सकते हैं लेकिन ये issues मसले आपको success की तरफ लेकर जा रहे हैं beautiful energies की तरफ लेकर जा रहे हैं क्योंकि यहाँ पर triumph success का card again देखिए बहुत ही clearly success की बात करता है तो इस week personal front में बहुत चीज़ों को लेकर emotional ना हो बहुत चीज़ों को लेकर sentimental ना हो और देखिए एक fighting spirit ज़रूर रखें इसका मतलब यह नहीं है कि आप लोगों से लड़ें but yes जो बात आपको ठीक नहीं लग रही है जो बात आपको गलत लग रही है उसके लिए आप stand ज़रूर लें क्योंकि मैंने अभी आपको कहा कि कहीं source सच के लिए भी use होती है सच की लड़ाई करने के लिए use होती है तो कहीं अपने लिए stand ज़रूर लें गलत बात को ना tolerate करें एक fighting spirit रखें लोगों से नहीं situation से, circumstances से and most of the times जो हमारे negative thoughts होते हैं negative belief systems होते हैं इनके साथ हमें लड़ाई करने के ज़रूरत होती है तो अगर आप ऐसी energies रखेंगे इस week personal front में देखिए success का तो card ही है तो आपको definitely success मिलेगी लेकिन अगर आपने give up किया आपने एक fighting spirit नहीं रखी clarity नहीं रखी और यहाँ पर देखिए लड़ाई अपने ही negative thoughts से नहीं करी यहाँ फिर अपने लिस्टार नहीं लिया तो फिर आप थोड़ा परिशान हो सकते हैं and in general यहाँ फिर guidance से आप लोगों के लिए manifest का card है तो देखिए हमने देखा professional front में तो clearly छोटे मुटे issues मसले रह रहे हैं personal front में भी success है लेकिन challenges के बाद और यहाँ पर manifest का card आपको याद दिला रहा है कि आपके अंदर बहुत power है आपके अंदर बहुत potential है in fact मैं कहूंगी हमारे thoughts के अंदर बहुत power होती है हमारे thoughts के अंदर बहुत potential होती है जो हम सोचते हैं वो हो जाता है तो बहुत बहुत important है इस week आप positive सोचें और जो आप manifest करना चाहते हैं जो आप अपनी life में चाहते हैं आप उसके बारे में ही again मैं कहूंगी सोचें उस पे focus करें क्योंकि हाँ पर फिर से कहूंगी बनीफिस का कार्ड आपको यही आप दिला रहा है कि आप जो चाहेंगे वही होगा negative सोचेंगे तो negative होगा positive सोचेंगे तो positive होगा तो इस चीज का खयाल आप जरूर रखें and astrology से आप लोगों के लिए Scorpio sign का का कार्ड है इसके हिसाब से sea green, sea blue जो भी समुंदर के रंग है वो आपके लिए लखी रहेंगे and significant day आप लोगों के लिए होगा Tuesday तो यह था Gemini's आप लोगों के लिए coming week का साबता है ग्राशी फल और नीचे मुझे comment section में जरूर बताएं कि यह कितना आपके साथ resonate किया कितना आप connect कर पाए तो चलिए के answerians आप लोगों के लिए देखें कि coming week क्या लिकरा रहा है क्या energies है तो professional front के लिए आप लोगों के लिए card है light और देखिए यहाँ पर light का card sun के energies को represent करता है और sun कहीं happiness, joy, success, victory की बात करता है तो इस week आपके professional front में कुछ ऐसी सी ही energies आते हुए दिख रही है पीछे किसी भी चीज को लेकर अगर आप effort कर रहे थे, महनत कर रहे थे आपको उसमें success मिलती हुए दिख रही है आपको appreciation, recognition भी अपने work front में मिलता हुआ दिख रहा है और पीछे किसी भी चीज को लेकर अगर आप confused हो रहे थे, तो बहुत जबरदस्त एक clarity भी आती हुए दिख रही है दिखे, light means roshni और roshni में हर चीज crystal clear हमें नदर आती है तो फिर से कहूंगी, एक clarity आती हुए दिख रही है बहुत confident आप चीजों को लेकर महसूस करते हुए दिख रहे है इसी confidence के साथ आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे है and yes, all in all, ये weak professional front related बहुत अच्छा रहतावा दिख रहा है and the person front के लिए आप लुगों के लिए suffering and silence का card है तो दिखे, कोई चीज आपको bother कर रही है, परेशान कर रही है और man ही man, आप किसी level पर suffer कर रहे है दिखे, suffer बहुत ही एक heavy energy होते है तो मैं नहीं कहूंगी, suffer कर रहे है इस card में जरूर ऐसा लिखा हुआ है but yes, आप खुश नहीं है, आप परेशान हो रहे हैं आप मायूस हो रहे हैं एक, you know, happy state of mind आपका नहीं है तो यहाँ पर मैं आपको यहीं कहूंगी कि दिखे, जब किसी भी चीज को हम बार-बार-बार सोचते रहते हैं और especially, you know, हमें परेशान कर रहे होते हैं तो यह हमारी परेशानी को multiply करता है और कहते भी हैं कि अगर आप problem पर focus करेंगे तो problem बढ़ेगी और अगर आप problem के solution यानि की हल पर focus करेंगे तो आप उसको solve कर पाएंगे, चीजों को better करेंगे तो इस week, personal front way में आपको यहीं कहूंगी कि जो भी चीज आपको बहुत bother कर रही है, परेशान कर रही है सबसे पहली चीज आप problem पर ना focus करें आप उसके हल यानि कि उसके solution पर focus करें और किसी ना किसी इंसान से went out जरूर करें क्योंकि देखिए आप लिखा हुए suffering in silence मतलब मन ही मन आप घुटे जा रहे हैं, मन ही मन अफसल कर रहे हैं आप किसी से went out नहीं कर रहे हैं, आप किसी से discuss नहीं कर रहे हैं आप किसी से बात नहीं कर रहे हैं मुझे ऐसे लगता है हम लोग human beings हैं, हमारी एक desire होती है हमारी एक need होती है, in fact मैं कहूंगी कि हम किसी से अपने दिल की बात कह पाएं तो मैं यह नहीं कहूंगी कि आप सबसे अपनी जो भी फीलिंग्स है उनको शेयर करें पट येस एक इंसान हमारी लाइफ में जरूर होना चाहिए जिससे हम बात करें और वो हमें जज ना करें तो अगर आपकी लाइफ में कोई ऐसा इंसान है जरूर उनसे बात करें डिसकस करें और अगर नहीं है तो ऐसा इंसान जरूर होना चाहिए आप जरूर इस चीज़ के बारे में सोचें कि ऐसा एक फ्रेंड आपकी लाइफ में जरूर हो तो देखिए अभी हम फिलाल इस week की बात करें तो negative आपने नहीं सूचना है negative thoughts आ रहे हैं आपने तुरंट खुद को बोलना है recall, cancel, delete और उसको positive के साथ replace करना है और कैसे आप खुद को इन energies ने से बाहर निकाल सकते हैं उस पे focus करें और ये सिरफ और सिरफ इस week की energies हैं नहीं अभी एक नहीं energies लेकर आएगा चीजें बहतर होंगी तो इस week को फिर से कहूंगी कैसे, you know आप एक positive frame of mind के साथ निकाल दे, pass कर दे आप उसके उपर जादा focus करें and in general या फिर guidance से आप लगों के लिए new vitality का card है और ये card कहता है कि जो भी पुरानी चीजें आपको serve नहीं कर रही है, परिशान कर रही है आप उनको let go करें और बहुत ही enthusiasm, बहुत ही excitement के साथ जो नई चीजें आपकी life में आने के लिए ready हैं उनको welcome करें और देखिए new vitality का card एक और चीजे कहता है कि आप अपने goal, अपने मकसद के लिए motivation लेकर आएं और एक enthusiasm, excitement भी जरूर रखें क्योंकि जब तक enthusiasm, excitement नहीं होता है तब तक हम अपने मकसद को पा भी नहीं पाते हैं और देखिए अगर इसके लिए आपको conscious effort करना पड़े एक awareness के साथ इसके लिए आपको फिर से मैं कहूंगे effort करना पड़े तो ज़रूर आप एक effort करें enthusiasm, excitement, motivation अपने goal, अपने मकसद के लिए लाने के लिए और astrology से आप लोगों के लिए वोगों साहिन का card है इसके हिसाब से all shades of brown and beige इस week आप लोगों के लिए लखी रहेंगे and significant day आप लोगों के लिए होगा awareness day तो ये था किन सेरेंज आप लोगों के लिए coming week का साथता है क्राशी फल और नीचे मुझे comment section में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ resonate किया कितना आप connect कर पाए तो चलिए Leo's आप लोगों के लिए देखें कि हमी week क्या लेकर आ रहा है क्या energies है तो professional front के लिए आप लोगों के लिए card है fulfillment of wishes और देखें बहुत ही clearly ये card wishes के पूरे होने की बात करता है अब मैं ये नहीं कहूंगी कि सब Leo's के अपने professional front से related में ले रहे है या फिर कुछ के लिए literally भी हो सकता है कि आपकी कोई wish कोई इच्छा या तो पूरी हो रही है या फिर इस week आपको ऐसे लग रहा है कि अब ये इच्छा अब ये wish आपकी पूरी हो जाएगी तो देखे ये एक reason है आपकी happiness का या फिर जो काम आप कर रहे है उसमें एक satisfaction, joy आपको मिल रही है overall के लिए ये card कहीं happiness, joy, satisfaction की भी बात करता है और कहीं ऐसे ही energies इस week आपके professional front में रहते वे दिख रही है and yes जो भी काम आप कर रहे हैं बहुत enjoy करते हुए दिख रहे है materialistic, tangible चीजे, money, पैसा, इस week's source of happiness नहीं है इस week's source of happiness है जो भी काम आप कर रहे हैं उसमें एक खुशी आपको मिल रही है उसमें एक joy, एक satisfaction आपको मिल रही है अब मैं यह नहीं कह रही हूँ कि money, पैसे से related आपको gain फायदा नहीं होगा हो सकता है, हो रहा हो लेकिन उससे उतनी happiness आपको नहीं मिल रही है जितना जो काम आप कर रहे हैं, उसको enjoy कर रहे हैं, उससे आपको मिल रही है तो overall फिर से कहूंगी यह week specifically professional front से related काफी अच्छा जाता हूँ दिख रहा है and personal front के लिए आप लोगों के लिए triumph का card है क्या बात है Leo's, यह पूरा ही हफता आप लोगों के लिए बहुत अच्छा बहुत great रहता हूँ दिख रहा है देखिए triumph का card कही success की बात करता है, victory की बात करता है और personal front में पीछे कुछ time से आप अगर effort कर रहे थे, किसी भी चीज के लिए महनत कर रहे थे और इस week आप उसका एक outcome अगर you know expect कर रहे हैं, wait कर रहे हैं तो आपको एक positive result मिलता हूँ दिख रहा है, positive outcome मिलता हूँ दिख रहा है आपके loved ones, close ones की तरफ से आपको एक appreciation, एक recognition मिलती हूँ दिख रही है in fact मैं कहूंगी जो भी लोग आपके आज स्पास हैं, आपके around हैं वो काफी आपको एक high उसमें देख रहे हैं और जो लोग social media से connected हैं, आपके followers बढ़ सकते हैं आपको जादा एक fan following हो सकती है, तो देखिए, all in all आप limelight में रहते हुए दिख रहे हैं और कहीं एक success, victory मिलती हुए दिख रही है appreciation, recognition मिलती हुए दिख रही है और लोग आपको follow करते हुए दिख रहे हैं, आप चीजों का control अपने हाथ में लेकर lead लेते हुए, in fact मैं कहूंगी आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं तो दोनों ही fronts के लिए ये भी काफी अच्छा रहतावा दिख रहा है and in general या फिर guidance से आप लोगों के लिए confront का card है अभी मैंने कहा कि दोनों ही fronts काफी अच्छे रह रहे हैं और यहां पर confront का card कहता है कि जो भी external front में हो रहा हो deeper level के लिए कोई एक fear, कोई एक डर आपको परिशान कर सकता है और यहां पर बहुत ही clearly confront का card कहता है कि जब तक आप इस अपने fear को upfront होके नहीं deal करेंगे, confront नहीं करेंगे तब तक कहीं back of the mind में वो आपको परिशान करता रहेगा कितनी बारी होता है न हम चीजों को under the carpet रख लेते हैं especially जो भी ऐसे fear, insecurities हमारे मन में होते हैं हम कहीं उनको suppress कर लेते हैं और जब तक वो हमारे mind के अंदर रहते हैं हमें किसी ना किसी level पर वो तंग करते रहते हैं तो हमने इनको माइन के अंदर नहीं रखना इनको माइन से बाहर निकालना है इनको confront करना है और माइन के बाहर यानि कि अपने system से बाहर कर देना है तब ही हम एक total happiness total happiness तो ऐसे कुछ नहीं होती बट एक true माइने में happiness और joy महसूस कर पाते हैं तो इस चीज का खयाल जरूर रखें और astrology से आप लोगों के लिए विस्ता का card है इसके हिसाब से all shades of yellow and orange इस week आप लोगों के लिए लखी रहेंगे and significant day आप लोगों के लिए होगा Thursday and Sunday तो यह था लिए उस आप लोगों के लिए coming week का सापता है एक राशी फल और नीचे मुझे comment section में जरूर बताएं कि यह कितना आपके साथ resonate किया कितना आप connect कर पाए चलिए उस आप लोगों के लिए देखें कि coming week क्या लिए करा रहा है क्या energies है तो professional front के लिए आप लोगों के लिए काड है discontent and boredom और यह काड कहता है कि इस week specifically professional front में एक monotonous सी energies, एक boredom, एक dissatisfaction आप महसूस कर सकते हैं और देखी इसका मतलब यह नहीं है कि आपके professional front में कुछ गलत हो रहा है कुछ खराब हो रहा है in fact जब भी भी यह काड आता है हम यही कहते हैं कि आपके आसपास सब कुछ बहुत बढ़िया है लेकिन कहीं आप किसी भी चीज को enjoy नहीं कर पा रहे हैं किसी भी चीज में आपका involve होने का मन नहीं कर रहा है कहीं you know आप demotivated महसूस कर रहे हैं अपने गोल अपने मकसद के लिए enthusiasm excitement कहीं missing है और दिखिए reason क्या है यह तो मैं आपको नहीं बता सकती क्योंकि यह general reading है और सब Virgos के लिए different reason रहेगा लेकिन मैं इतना जरूर आपको कहूंगी कि इस week आपके लिए बहुत बहुत important है आप कुछ तो ऐसा करें जिससे कि एक motivation आप लेकर आए अपने goal अपने मकसद के लिए एक enthusiasm एक excitement आए क्योंकि दिखिए जिस भी energy में हम बहुत time के लिए रहते हैं हम उसी में ही बहुत deep जाते हैं और फिर एक time आता है कि हम चाहा कर भी उसमें से बहार नहीं निकल पाते हैं और मैं यह नहीं कह रही हूँ कि कोई बहुत severe सी energies हैं हो सकता है कुछ के लिए शुरुवात हुई है मैं सिरफ आपको यह कह रही हूँ कि इस energy को बहुत prolong ना होने दें जैसे ही आपको लगे कि भाई आप demotivated महसूस कर रहे हैं enthusiasm, excitement कहीं missing है तुरंट आपने अपने आपको इस energies में से बहार निकलना है ताकि आप deep in energies में ना जाएं All in all, देखे कुछ भी गलत नहीं हो रहा है, कुछ भी खराब नहीं हो रहा है फिर से मैं कहूंगी आज पास सब कुछ बढ़िया है, सब कुछ अच्छा है लेकिन आप ही कहीं चीजों को नहीं enjoy कर पा रहे हैं तो conscious awareness के साथ, conscious effort के साथ आपने अपने आपको चीजों में involve करना है खुद को, you know, motivate करना है enthusiasm, excitement ले करानी है and personal friend के लिए आप लोगों के लिए temptation का card है और temptation का card कहीं लालच की बात करता है, greed की बात करता है अब वोगोज मैं ये नहीं कह रही कि आप greedy हो रहे हैं या फिर आप लालची हो रहे हैं but yes, किसी भी चीज को लेकर personal friend में एक satisfaction आपने ही महसूस कर रहे हैं और दीखिए हम सब लोग इनसान हैं, ये satisfaction बड़ी मुश्किल से आती है लेकिन जब आज आती है तो बहुत साथ में happiness, joy लेकर आती है और जब तक नहीं होती है ना मन परेशान रहता है और इस week ये energies बहुत जादा रहती भी दिख रही हैं यानि कि बहुत जादा ही professional friend में भी हमने देखा एक dissatisfaction है और personal friend में भी कहीं ऐसी सी energies रह रही है professional friend में आप थोड़ा सा withdraw कर रहे हैं और personal friend में आप कहीं थोड़े से हो सकता aggressive हो रहे हैं थोड़े से controlling हो रहे हैं, थोड़े से dominating हो रहे हैं कहीं बहुत ज़ादा action initiatives लेना चाहा रहे हैं चीजों को control करने के लिए और अगर आप भी ऐसी energies पाएं तो ज़रूर इस चीज को check करके correct करें क्योंकि देखिए temptation का card किसी ना किसी level पे एक obsessive एक possessive से energies की भी बात करता है अब देखिए किसी भी चीज को लेकर जब हम obsessive हो जाते हैं तो हम इतना उस चीज से attach हो जाते हैं वो किसी भी चीज का outcome हो, इंसान हो, हमारी feeling हो या फिर कोई non living thing हो और ये attachment हमें परिशान करती है तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूंगी कि आप एक detached attachment अगर रखते हैं और अपना करम करते हैं, beyond the point, फल की इच्छा नहीं करते हैं यहाँ फिर result पे आप ज़्यादा focus नहीं करते हैं, universe पे surrender करते हुए आगे बढ़ते हैं, तो ये week आपका बहुत अच्छा जाएगा लेकिन थोड़ा इसा भी आपने अपनी wishes, अपनी desires को अपने उपर हावी होने दिया और बहुत जादा आप इन ही अपनी इच्छाओं के गुलाम बनें, यहाँ पे दिखिए सब के लिए different इच्छा होगी, कुछ के लिए किसी love one से बात करने की इच्छा हो सकती है, कुछ के इतना जादा नाहावी होने दें, कि आप फिर किसी और चीज के बारे में सोची नहीं पा रहे हैं, इक ही चीज आपके अमन में चल रही है, कैसे आप इस चीज को हासिल करें, कैसे आपको यह चीज मिले, यहाँ पे सब के लिए different चीज़ें हो सकती है, इतना जादा कि आप क करें, result पे जादा focus ना करें, जिन God को मानते हैं, उन पे surrender करते हुए, faith करते हुए, जो भी best action initiatives हैं, जिस भी चीज को आप पाना चाहते हैं, उसके लिए लें, लेकिन बहुत जादा अपसेसे उसके लिए ना हूँ, and in general यहाँ फिर guidance है, आप लोगों के लिए message है, find balance, तो द जादा किसी चीज में खुद को involve ना करें, यानि कि कोई भी चीज over ना करें, कोई भी चीज under ना करें, and yes, इस चीज का आप खयाल रखते हैं, यह week आपका बहतर जाएगा, नहीं तो आप परेशान हो सकते हैं, and astrology से आप लोगों के लिए a Taurus sign का card है, इसके इसाब से all shades of green, all shades of yellow, इस week आप लोगों के लिए लगी रहेगा, and significant day आप लोगों के लिए होगा Friday, तो यह था, वोगोज आप लोगों के लिए coming week का सापता ही क्राशी फल, और नीचे मुझे कमें सेक्शन में जरूर बताएं कि यह कितना आपके साथ रिजनेट किया, कितना आप connect कर पाए, चले Libras, आप लगों के लिए देखें कि coming week क्या लेकर आ रहा है, क्या energies हैं, तो professional front के लिए आप लगों के लिए card है balance, और दिखिए बहुत ही clearly यह card कहता है कि इस week specifically professional front में कैसे एक balance आप maintain करें, इस पे आपका focus रह रहा है, अब दिखिए यह थोड़ा-थोड़ा सब के लिए differ करेगा, कुछ work goes, sorry Libras के लिए हो सकता है, कि आप एक से ज़ादा चीजों में involved हैं, और एक balance आप maintain करने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे कोई चीज आप जरुरत से ज़ादा कर रहे थे, या पिर जरुरत से कम कर रहे थे, और इस week आपको ऐसे लग अब ये सब के लिए differ करेगा, यानि कि क्या चीज आप जरुरत से ज़ादा कर रहे थे, या पिर जरुरत से कम कर रहे थे, कुछ के लिए सिंपली हो सकता है, अपने goal अपने मकसद के लिए आप बहुत ज़ादा effort ले रहे थे, in the process आपका peace of mind खराब हो रहा था, और कहीं बस, you know, जितना मैं कर सकता हूँ, कर सकती हूँ, उतना ही मुझे करना है, मुझे over कुछ भी नहीं करना है, और इसी हिसाप से अगर आप बिलकुल भी कुछ नहीं कर रहे थे उस direction में, तो इस week आप थोड़ा सा action initiative या फिर एक balance room में action initiatives लेते वे दिख रहे हैं, अब कर रहे हैं, आप जो भी चाहते हैं, उसके लिए जो भी required है, फिर से कहूंगी कर रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ एक balance maintain करते हुए दिख रहे हैं, साथ ही साथ एक peace of mind रहे, एक सकून रहे, उस पे भी आप focus कर रहे हैं, and personal front के लिए आप लोगों के लिए movement, choices, decisions का card है, तो विखिए बहुत ही clearly इसमें choices और decisions लिखा हुआ है, तो हो सकता है personal front में कोई decision, कोई choice आपको लेनी है, और आप बहुत ज कभी आप उस direction में action initiative लेते हैं, कभी नहीं लेते हैं, तो बहुत in and out, on and off वाली energies रहती भी दिख रही हैं, ना तो completely आप, you know, हाँ कह पा रहे हैं, ना ही completely ना कह पा रहे हैं, तो देखिए ये सबसे खतरनाक situation होती है, अगर हमने ना कह दिया ना, तो हमें परिशानी होती है, लेकिन फिर भी एक सुकून होता है, कि चलो भई, खतम हुआ ये chapter, और हाँ तो अगर हो तो बहुत ही अच्छी बात है, especially हमारी wish, हमारी desire के लिए, लेकिन जब हम इस हाना हाना में फसे होते हैं, अटके होते हैं, तो फिर हम life में आगे ही नहीं बढ़ पाते हैं, हम stuck हो जात हैं, और फिर से कहूंगे ये बहुत एक toxic situation होती है, तो जितना भी difficult हो, आप decision ज़रूर लें, choice ज़रूर लें, और you know, single track होके आप जो भी चाहते हैं अपनी life में उसके लिए action initiatives लें, movement का card कहता है कि पीछे किसी भी चीज में stuck थे, उसमें से निकलना चाह रहे हैं, या फिर week निकलने की कोशिश है, and in general या फिर astrology से आप लगों के लिए challenging times का card है, तो बहुत ही clearly कहता है, चोटे मोटे issues, चोटे मोटे मसलेर है सकते हैं, और इस card में अगर आप जो figure है, उनको देखें तो उन्होंने बहुत कावच, कुंडल पहने हुए, एक shield अपने आगे रखे कितनी बारी हम अपनी परवाह नहीं करते हैं, हम उलत जाते हैं चीजों में, हम problems पर इतना focus करते हैं, कि हम उनको अपने ओपर हावी कर देते हैं, तो दिखिए, बहुत सारे situations और circumstances हो सकते हैं, जो भी हो, अपने आपको protect करना, अपने आपको safeguard करना, जो भी situation है, उसमें आप shades of green इस week आप लोगों के लिए लखी रहेंगे, and significant day आप लोगों के लिए होगा witness day, तो ये थाले ब्राज आप लोगों के लिए coming week का सापता है, एक राशी फल, और नीजे मुझे मुझे कमें सेक्शन में जरूर बताएं कि ये कितना आपके साथ resonate किया, कितना आप connect कर पाए तो चलिए इस copyos आप लोगों के लिए देखें कि coming week क्या लेकर आ रहा है, क्या energies हैं, तो professional front के लिए आप लोगों के लिए card है rest and rejuvenate, और ये card बहुत ही clearly कहता है कि इस week specifically professional front में आप बहुत actively चीजों में involved नहीं हो रहे हैं, participate नहीं कर रहे हैं, आप दिखें इसके लिए सब इस copyos के लिए different reasons रहेंगे, लेकिन rest and rejuvenate का card बहुत ही clearly कह रहा है कि आप थोड़ा सा राम करना चाहा रहे हैं, थोड़ा सा अपनी energies को rejuvenate करना चाहा रहे हैं, अब कुछ के लिए reason हो सकता है कि पीछे आपने बहुत effort किया, बहुत महनत करी और इस week आपको लग रहा है कि ठक गए, राम तो करना बनता है, कुछ के लिए हो सकता है कि आप आगे की planning करना चाहा रहे हैं और आपको थोड़ा सा एक अपने लिए space चाहिए, एक you know free time, free time is actually not the right word, मतलब एक ऐसा time चाहिए जहाँ पे आप राम से future की planning करें, future course of action decide करें, कुछ के लिए हो सकता है कि health के point of view से, आप बहुत great नहीं महसूस कर रहे हैं, अब देखे, मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रहे हूँ कि आपकी health से related कुछ issue रह रहा है, बट कभी-कभी होता है न, हम बहुत high energy levels में नहीं होते हैं, या फिर एक enthusiasm, excitement नहीं महसूस कर रहे होते हैं, और हमें लगता है कि बस अभी नहीं उतना मन नहीं हैं, चीजों में बहुत actively involved होने का, तो यहाँ पर जो भी चीजे मेरे माइन में आई, मैंने कहा, सब के लिए different reasons रहेंगे, लेकिन काड यहाँ पर कहता है कि आप थोड़ा सा अराम करना चाह रहे हैं, या फिर अराम कर रहे हैं, और कहीं अपनी energies को rejuvenate करना चाह रहे हैं, और यहाँ पर मैं आपको यही कहूंगे, स्कॉपियोज अगर आप उसको चार्ज नहीं करेंगे, तो फिर कैसे आप फरदर बात कर पाएंगे, इसी तरीके से हमें अपनी batteries को भी पास करके चार्ज करना चाहिए, तो अगर ऐसा आप कर रहे हैं, बहुत पर्सनल फ्रंड के लिए आप लोगों के लिए इंट्यूशन का कार्ड है, और इंट्यूशन का कार्ड भी कहीं देखे, चीजों से किसी लिए पर विड्रॉ करने की बात करता है, कहीं यह कार्ड विज्जम की भी बात करता है, और इंट्यूशन तो इसमें लिखा ही हुआ तो Personal front में देखे, जो भी हो रहा है, आप Impulsive नहीं होना चाहा रहे हैं, आप जल्दबाजी नहीं करना चाहा रहे हैं, आप बहुत ही wisely, बहुत ही, जिसे बोलते हैं, समझदारी से चीजों को डील करना चाहा रहे हैं, आपको ऐसा लग सकता है कि भई, मैंने कोई भी ऐसा काम न अपनी intuition अपनी gut feeling को बहुत जादा follow करते हुए दिख रहे हैं तो दिखिए पूरा ही हफता चाहें वो आपका professional front हो या personal front हो आपके बहुत एक active energies नहीं रहती हुए दिख रही है बहुत एक जोश बहुत एक उमंग नहीं रहता हुआ दिख रहा है और दिखिए कहीं कुछ negative भी को deal करना चाहा रहे हैं and in general या फिर guidance से आप लोगों के लिए believe and succeed का card है तो दिखिए बहुत ही beautiful message आपके लिए है एक English में quotation है whatever your mind can conceive, believe it can achieve अब दिखिए बहुत गहरी बात है इसका मतलब यह नहीं है कि जो भी आप you know अच्छा-च्छा सोचेंगे आपकी life में हो जाएगा इ और उसको believe कर रहा है तो वही कुछ आप achieve भी कर लेंगे तो जो भी आपका mind conceive कर रहा है, believe कर रहा है उसको जरूर चेक करें और जो भी आप achieve करना चाहते हैं जो भी आपका goal है, target है, wish है, desire है उसके लिए भी first step यह होगा कि आपका mind conceive करे, yes this is possible, यह हो सकता है उसमें believe करे और ऐसा हुआ तो आपको उस चीज को उस आपकी wish को achieve करने से manifest करने से कोई नहीं रोक सकता है, and astrology से आप लोगों के लिए mercury ग्रह का card है, इसके हिसाब से all shades of green इस week आप लोगों के लिए लखी रहेंगे, and significant day आप लोगों के लिए हो governance day, तो यह था स्कॉपियों से आप लोगों क section में जरूर बताएं कि यह कितना आपके साथ resonate किया, कितना आप connect कर पाएं, तो चलिए से डिडेजिस आप लोगों के लिए देखें कि coming week क्या लेकर आ रहा है, क्या energies हैं, तो professional front के लिए आप लोगों के लिए card है moving on, और moving on के literal meaning को देखें, तो किसी चीज से आगे बढ़ने की बात करता है, अब दिखिए general leading है, थोड़ा थोड़ा सब से details के लिए differ करेगा, कुछ के लिए simply हो सकता है कि इस week आप travel कर रहे हैं, तो अपने काम से आप थोड़ा सा दूर जा रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है कि professional front में किसी चीज से आप move on कर रहे हैं, जैसे कि अग या फिर आप मन ही मन move on करना चाहा रहे हैं, कुछ के लिए कोई project हो सकता है, कुछ के लिए कोई colleague हो सकता है, जिसके साथ कुछ issue मसला रह रहा है और आपको लग रहा है कि बस बहुत हो गया, इनसे ना मुझे थोड़ा सा distance करना है, कुछ के लिए आपका ही thought process हो सकता है, आप बढ़ने की बात करता है, एक movement की बात करता है, एक shift की बात करता है, तो कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि change of place, change of residence और जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, change of job, change of project, change of team, या तो हो रहा है या फिर आप मन ही मन चाहा रहे हैं और उसी से ही related, आप action initiatives again ले रहे हैं या पर लेन की आप इस week बहार निकलते वए दिख रहे हैं और personal front के लिए आप लगों के लिए spiritual union का card है और ये card कहता है कि इस week कोई खास relationship या फिर, you know, relationships overall ही आपके लिए काफी हम रह रहे हैं अब देखें ये भी subsiditaries के लिए differ करेगा, कुछ के लिए हो सकता है कि कोई खास इंसान आपक लाइफ में हैं, उनके साथ आपका union हो रहा है, उनके साथ आप connect कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे किसी loved one के साथ issue मसला रह रहा था, आप लोगों के बीच में बात नहीं हो रही थी, आप लोगों की किसी भी level पे एक लड़ाई रह रही थी या फिर conflict हो रहा थ आप enjoy चीज़ों को करते वए दिख रहे हैं और कुछ के लिए भी हो सकता है कि किसी तरीके की celebration, get together, reunion या फिर gathering रहे हैं, अब देखिए ये general reading है, ये celebration, get together, gathering, reunion सब के लिए डिफर करेगा, कुछ के लिए फिर से मैं कहूंगी कि कोई खास इंसान है, उनके साथ ही आप ज़ादा इंटराक्ट कर रहे हैं, ज़ादा मिल रहे हैं, ज़ादा आप, you know, dinner पे जा रहे हैं, coffee पे जा रहे हैं, और कुछ के लिए आपके loved ones, close ones हो सकते हैं, जिन से आप ज़ादा connect कर रहे हैं, या फिर, you know, कुछ के लिए हो सकता है कि एक छोटी मुटी gathering हो रही है, you know, personal front में आप थोड़े से emotional, थोड़े से sentimental भी होते हुए दिख रहे हैं, अपने किसी खास loved one के लिए या फिर overall ही अपने close one और loved ones के लिए एक love के और महसूस करते हुए दिख रहे हैं, and in general या फिर guidance से आप लगों के लिए lead का card है, और ये card कहता है कि इस week आपने किसी को follow न आप भी जाते जाएं, और कहीं आप जिन भी इंसान को trust करते हैं, और फिर आपको faith है, उनको follow करें, तो ऐसा इस week की आपके लिए guidance नहीं है, इस week है आपने किसी को follow नहीं करना है, आपने चीजों का control अपने हाथ में लेकर बहुत confidently आगे बढ़ना है, action initiatives जो required है वो लेने है और lead लिनी है आपने, and astrology से आप लगों के लिए Sagittarius sign का card है, इसके हिसाब से all shades of yellow इस week आप लगों के लिए लखी रहेंगे, and significant आप लोगों के लिए होगा Thursday, तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए coming week का सापता ही क्राशीफल, और नीचे मुझे comment section में जरूर बताएं कि ये कि कितना आपके साथ resonate किया, कितना आप connect कर पाए, तो चलिए Capricorns आप लोगों के लिए देखें कि coming week क्या लेकर आ रहा है, क्या energies है, तो professional front के लिए आप लोगों के लिए card है shadow, और ये card कहता है कि इस week specifically professional front में किसी खास चीज़ को लेकर या फिर overall ही, आप थोड़ा सा चिंतित ह हो सकते हैं, थोड़ी सी आपको फिक्र हो सकती है, एक fear, एक insecurities भी रह सकते हैं, अब देखें इस चीज़ को सुनके आपने बिल्कुल भी नहीं परिशान होना है, क्योंकि आपकी पूरी जिंदगी की reading नहीं है, ये सिरफ और सिरफ इस week की reading है, और weekly reading में बहुत बड़े मसल नहीं होते हैं, चोटी मोटी चीज़ें होती हैं, एक का दुका लोगों की बात अलग है, और देखिए वैसे भी shadow के card को या shadow के meaning को आप समझें, something that is not concrete, something that is not real, shadow आती है, चली जाती है, उसका कोई अस्तित्व नहीं है, फिर से मैं कहूंगी वो real नहीं है, इसी तरीके से जो अगर आप इस चीज़ को समझ जाएंगे, तो आप इस वीक के energy इसको बहतर करेंगे, नहीं तो फिर आप थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं, थोड़ा सा you know, आप मायूस हो सकते हैं, तो देखिए फिर से मैं कहूंगी कि जो भी चीज़ें आपको परेशान कर रही हैं, वो real नहीं हैं, सिरफ आपका mind उनको real बना रहा है या फिर बड़ा बना रहा है, और अगर आप अपने thoughts को इस वीक observe करें, negative thoughts को आप positive thoughts के साथ रीप्लेस करें, negative thoughts को आप recoil cancel, delete करके, फिर से मैं कहूंगी, अगर आप positive thoughts के साथ उनको रीप्लेस करते हैं, इस वीक के energies को बहतर करें या नहीं तो फिर थोड़ा सा परिशान हो सकते हैं, and personal front के लिए आप लोगों के लिए material harvest का card है, देखिए material कहीं money, पैसा, materialistic, tangible चीज़ों को represent करता है, और harvest कहीं, you know, एक positive outcome की बात करता है, जैसे फसल होता है न, उसको हम harvest करते हैं, तो ये card कहता है, पीछे किसी भी चीज को लेकर अगर आपने बहुत effort किया, बहुत महनत करी, आपको positive result मिला, तो इस week आपको ऐसे लग रहा है कि खुद को party देनी है, खुद को, you know, enjoy करवाना है, और कहीं इस चीज को enjoy करना है, इस positive outcome को enjoy करना है, और जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, material कहीं money, पैसा, materialistic, tangible चीज़ करता है, तो कहीं इन ही चीजों के through, आप खुद को enjoy कराना चाहा रहे हैं, या फिर इन ही चीजों को आप भोगना चाहा रहे हैं, और कहीं देखिये कुछ के लिए भी हो सकता है, कि कोई बड़ी purchase आप कर रहे हैं, आदरवाइस आप shopping कर रहे हैं, कहीं comfort, luxury, एक lifestyle आप maintain करना चाहा रहे हैं, और फिर इन चीजों पर आप खर्श कर रहे हैं, इन चीजों पर आपका focus है, all in all एक happiness joy रहती हुई दिख रही है, और इस happiness joy का source कहीं materialistic tangible चीजे रहती हुई दिख रही हैं, उनको enjoy करना रहता हुआ दिख रहा है, उनको खरीदना या फिर उनको avail करना रहता ह हुआ दिख रहा है, तो ये week, personal friend से related काफी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है, professional friend में मैंने आपको बताया कि थोड़ा सा, अगर आप अपने thoughts की checking करते हैं, तो आप उसको बहतर कर पाएंगे, आप देखते हैं कि in general और guidance है, आप लगों के लिए क्या card है, तो यहां पर कि कुछ fear, insecurities आपको परिशान कर रहे हैं, और यह card भी कहीं वही आपको guidance देता है, कि आपने अपने इन fears, अपनी insecurities को अपने उपर हावी नहीं होने देना है, आपने इनको upfront होके deal करना है, आपने इस चीज को समझना है, कि यह सिरफ आपका thought है, यह real नहीं है, और वैसे भ यह clear है, फिकर है, यह भी permanent नहीं है, इसको positively deal करेंगे, इसके हल, इसके solution पर focus करेंगे, बहुत असानी से इसमें से बाहर निकल जाएंगे, लेकिन अगर problem पर ही focus करते रहेंगे, छोटी-छोटी चीज़ों को अपने mind में बढ़ा बनाएंगे, तो फिर परिशान हो सकते हैं, और astrology से आप लगों के लिए Leo sign का card है, इसके इसाब से all shades of yellow इस week आप लगों के लिए लखी रहेंगे, and significant day आप लगों के लिए होगा Sunday, तो यह था कि Capricorns आप लगों के लिए coming week का सापता है, एक राशी फल, और नीचे मुझे comment section में ज़रूर बताएं कि यह कितना आपके कितना आप connect कर पाए, तो चलिए एक कोई दिस आप लगों के लिए देखे कि coming week क्या ले करा रहा है, क्या energies है, तो professional front के लिए आप लगों के लिए card है deception and envy, और दिखिए यह card कहीं किसी level पे किसी तरीके से unfair energies की बात करता है, cheating की बात करता है, एक jealousy की भी बात करता है, तो overall इस card के हिसाब से बहुत great यह week आप लोगों के लिए नहीं रहता हुआ दिख रहा है, और यह खास कर आपके professional front के लिए रह रहा है, अब देखिए general reading है, थोड़ा थोड़ा सब के लिए differ करेगा, कुछ Aquarius के लिए हो सकता है, कि भी आप थोड़ा सा चीजों को diplomatically deal कर रहे हैं, व अगर थोड़ा सा भी आपको उनके उपर doubt होता है, आपको ऐसे लगता है कि उनके intentions, उनके motives आपके लिए ठीक नहीं हैं, आप cautious हो जाएं, conscious हो जाएं, मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि blindly इस week आप हर इंसान को ना trust करें, आप थोड़ा सा you know, अच्छे से चीजों को समझें, अच के बाद ही अपने action initiatives लें, तो overall के लिए इस week specifically professional friend में alert होना बहुत important, alert होना नहीं, alert रहना बहुत important है, cautious, conscious होके चीजों को करना बहुत important रहेगा, वहीं साथ ही साथ अगर आप एक escapism वाली energies में हैं, यानि कि आप कुछ important चीजों को avoid कर रहे हैं, ignore कर रहे हैं, देखके अंद ना कर रहे हैं, तो इस चीज़ को भी आप जरूर चेक करके correct करें, and personal friend के लिए आप लोगों के लिए power का card है, और दिखे, ये card कहता है कि कुछ issues, कुछ challenges आपके personal friend में रह सकते हैं, और या पे power का card आपको यही message दे रहा है कि आपने बहुत strongly, बहुत courageously, बहुत boldly इन सब च deal करें, हम courageously ना deal करें, तो फिर क्या होता है कि वो बड़ी powerful बन जाती हैं, हम weak बन जाते हैं, वो हम पे हावी होती हैं, और हम बहुत परेशान होते हैं, और अगर हम pause करके उन चीज़ों को, उन problems को समझना चाहें, तो हमें realize होता है कि अरे ये तो बहुत ही छोटी सी problem थी, बहुत ही छोटी सी बात थी, हम कैसे इतना इस से disturbed हो गए, तो यहाँ पर देखें, मेरा आप लोगों के लिए, एक message यही है, या फिर मैं कहूंगी, मेरा नहीं card का आपके लिए message यही है, कि आपने जो भी छोटा मोटा भी issue है ना, उसको बहुत upfront होके deal करना है, बिलकोई भ धबराना नहीं है, और willpower determination जरूर रखनी है, और in fact यह card आपको याद भी दिलाता है, कि आपके अंदर बहुत power है, बहुत जबरदस्तिक strength है, उस चीज का एहसास आपने रखना है, उस चीज को आपने याद करना है, और फिर से कहूंगी, अगर आप ऐसी energies में रहे, willpower रख लेकिन वहीं अगर आप थोड़े से weak हो गए, यह छोटे मोटे मसले बहुत powerful हो जाएंगे और आपको परिशान कर सकते हैं, तो इस चीज का खयाल रखियेगा, and in general या फिर guidance से आप लोगों के लिए embrace का card है, और यह card कहता है कि जो भी चीज आपको serve नहीं कर रही है, उसको इस week आपने let go करना है, जो भी अच्छी चीजें हैं, जो आपकी life में वो happiness ला सकती है, वो joy ला सकती है, जो आपको आपके goal आपके मकसद की तरफ लेकर जा रही है, आपने उनको embrace करना है, उनको welcome करना है, and astrology से आप लोगों के लिए Venus यानि की शुक्र ग्रह का card है, और इसक हिसाब से all bright shades आप लोगों के लिए इस week लखी रहेंगे, and significant आप लोगों के लिए होगा Friday, तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए coming week का सापता है, और नीचे मुझे कमें सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रिजोनेट किया, कितना आप connect कर पाए, तो आपको fever करेगी, किसमत आपका साथ देगी, और दूसरी बात ये काट change की बात करता है, speed की बात करता है, तो आपके professional front में positive changes रह सकते हैं, अच्छी opportunities आ सकती हैं, और कहीं चीजें बहुत speed से आगे बढ़ती हुए दिख रही हैं, लेकिन दिखें जैसे कि मैंने आभी आपको सकते हैं, तो यहाँ पर देखिए, इस card का आपके लिए यही message है, कि जो भी opportunity आए, अगर आपको लगे की बहुत बढ़िया है, तो आप बहुत जाधा delay ना करें, उस opportunity को ले ले ले, नहीं तो आप miss कर सकते हैं, क्योंकि देखिए, destiny का card कहीं wheel को represent करता है, wheel आगे बढ़ता रहता है, तो यहाँ पर देखिए, इस हिसाब से, इस week आपके professional front में जैसे कि अभी बताया, changes रह सकते हैं, चीजें आगे बढ़ती हुई दिख रही है, movement आती हुई दिख रही है, अब देखिए, यह changes surprises के लिए differ करेंगे, कुछ के लिए simply हो सकता है कि आप travel कर रहे हैं, कु कुछ action initiatives आप ले रहे हैं, और अगर ऐसा नहीं है, तो कहीं एक growth progress पे आप focus करना चाह रहे हैं, चीजों को next level पर लेकर जाना चाह रहे हैं, और कहीं, you know, इसी direction में positively चीजें रहती हुई भी दिख रही हैं, and personal front के लिए आप लोगों के लिए trapped in fear का card है, और यह card कहता है कि personal front में किसी खास चीज को लेकर, या फिर overall ही, एक helpless, एक hopeless energies आप महसूस कर सकते हैं, I know trapped in fear, helpless, hopeless, यह बहुत बड़े बड़े शब्द हैं, और कहीं यह शब्द बहुत परिशान कर देते हैं, लेकिन यह weekly reading है, weekly reading में बहुत ही छोटे मोटे मसले होते हैं, बड़ी कोई भी चीज नहीं होती है, तो आप इत्न मिनान रखें कि बहुत कुछ बड़ा ऐसा गलत नहीं होने वाला है, छोटी-छोटी चीजें आपको bother कर सकते हैं, आप देखें यहां पर हमारे उपर depend करता है, हम इन छोटी-छोटी चीजों को अपने mind में कितना बड़ा बनाते हैं, आपने कि इतनी बारी देखा होगा लोगों को, कि लाइफ में सब कुछ बहुत बड़िया है, एशो अराम है, लेकिन आप उनसे पूछें कि आप कैसे हैं, तो वो इतनी कंप्लेन करेंगे, इतनी अपनी problems को बता देंगे, या क्या आप हैरान हो जाते हैं, कि भई, इतना सब कुछ हो बाद भी इनसान अगर परेशान है, तो भई, इसके पास नहीं है, उसकी तो फिर सिचुएशन सब कम सांसे हम इमाजी नहीं कर सकते हैं, और on the contrary, ऐसा इनसान जिसकी लाइफ में बहुत प्रॉब्लम्स हैं, उससे पूछेंगे कि कैसे हैं, वो बलेंगे बड़े मजीमें है तो दिखिए, फिर से कहूंगी हमारी life में जो भी issues हैं, उनको हम अपने mind में कितना बड़ा छोटा बनाते हैं, वो बहुत कुछ determine करता है, तो card के हिसाब से इस week छोटे मोटे issues रह सकते हैं, जहां पर आपको ऐसे लग सकता है कि beyond the point आप कुछ नहीं कर पा रहे हैं, और कहीं इसी वज़े से यादरवाइस एक insecurity fear आप महसूस कर रहे हैं, लेकिन अगर आप इसी fear, इसी insecurity को अपने उपर हावी नहीं होने देते हैं और खुद को बोलते हैं, अरे भाई, इस week की energies हैं, नया week नहीं energies लेकर आएगा, यह तो life है, छोटे मोटे issues रहते हैं, घर से भी बहार निकलें, तो red light मिलती है, खड़े मिलते हैं, traffic jam मिलता है, यह तो part and parcel है, तो इस तरीके कि अगर आप self talk करते हैं, और इसी situation में से आप कैसे बहार निकल सकते हैं, क्या उसका हल है, क्या उसका solution है, आप उस पे focus करते हैं, यकीन मानिये, आपको हल मिलेगा, आपको उसका solution मिले करेंगे, आगे बढ़ेंगे, चीजों को बहतर करेंगे, और अगर थोड़ा सा भी आपने fear को energy दे दी, और जो भी problem है, उसको energy दे दी, तो फिर आप इसी energy में गुम हो कर रह जाएंगे, और आपको ऐसे लगेगा कि बहुत ही एक गंभीर समस्या है, लेकिन ये गंभीर समस पर्सनल दोनों में से किसी भी front या फिर दोनों ही friends के लिए हो सकता है, लेकिन पर्सनल के लिए जाधा रहतावा देख रहा है, teach का मतलब सीखना, सिखाना, जिंदगी सबसे बड़ी teacher है, तो जिंदगी में जो भी issues, challenges आते हैं, वो हमें कुछ सिखा रहे होते हैं, उन में ए उसको जानते हैं, वो blessing हमें दिखती है, हम जिंदगी से सीख लेते हैं, अपनी जिंदगी को बहतर करते हैं, तो यहां पर देखिए, एक मतलब teach का ये है, और दूसरा मतलब ये है कि यहां तो किसी को guidance, counselling आप दें, जिसको जरुरत है, या अगर आपको जरुरत लगती है guidance और counselling की, तो जिस भी इंसान को आप trust करते हैं, faith करते हैं, उनसे guidance, counselling जरूर लें, और astrology से आप लगों के लिए Mars रह का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust, इस week आप लगों के लिए लगी रहेंगे, and significant day आप लगों के लिए होगा Tuesday, तो ये था पाइसे साप लगों के ल क्वेश और लगों के लिए करते हैं, खर का करते हैं, और लाएसे साप लगों के लिए्यों के लिए उनसे हैं.